कॉंगरेस निता राहूल गांदी ने शनीवार को मोधी सर्नेम केस में गुजरात हाई कोड के फैसले को सुप्रीम कोड में चुनोती दी दरसल सूरत की सेशन कोड ने अपरादिक मानहानी के इस केस में 23 मार्च को राहूल को दो साल की सजा सुनाई थी फैसले के खिलाफ राहूल गुजरात हाई कोड गए थे जहां साथ जुलाई को कोड ने उन्हें दोशी करार दिये जाने पर रोक लगाने से इंकार कर दिया था हाई कोट ने कहा था इस केस के अलावा राहूल के खिलाफ कम से कम दस केस पैंडिंग है ऐसे में सूरत कोट के फैसले में दखल देने की जरूरत नहीं है कॉंग्रेस ने गुजरात हाई कोट के फैसले के बात कहा था कि हम अब सुप्रिम कोट जाएंगे सुप्रीम कोट में रहूल की याची का पर सुनवाई की तारिक अभी सामने नहीं आई है लेकिन सुप्रीम कोट से रहत मिल जाती है तो रहूल की सांसदी बहाल हो जाएगी और वे 2024 का लोकसवा चुनाव लड़ पाएंगे अगर ऐसा नहीं होता है तो वे छे साल तक चुनाव नहीं लड़ पाएंगे उदर रहूल गांदी के खिलाफ महानानी की शिकायत करने वाले भाजपा विधायक पूर्नेश मोदी ने 12 जुलाई को सुप्रीम कोट में केवियेट दाखिल की थी उन्होंने कोट से मोदी सर्णे मामले में रहूल के पक्ष के साथ साथ उनका पक्ष भी सुनने की अपिल की थी ऐसे ही बने रहे है राजनमा दुनिया के साथ नहीं लिपाद है